हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बूंदी की खीर, जिसके लिए हमें चाहिए मखाने, बूंदी प्लेन, थोड़ा सा इलायची पाउडर, कस्टर्ड पाउडर। मैंने यहाँ पर कुछ तरबूज के बीज लिए हैं, चार पांच बादाम के टुकड़े, थोड़े से काजू के टुकड़े और आधा लीटर दूध और थोड़ा सा पानी और चीनी स्वाद अनुसार। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे जिसमें हम पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी हम इसलिए डालेंगे जिससे कि हमारा दूध नीचे लगे नहीं। अब हम इसमें दूध डालेंगे। मैंने यहाँ आधा लीटर दूध लिया है। अब हम इसको चलाएंगे बॉयल करने। हम इसको तब तक चलाते रहेंगे जब तक ये बॉयल नहीं हो जाता। अब ये देखिए बॉयल होने लग गया है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ चार से पाँच चम्मच चीनी डाली है। मेरे यहाँ मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं। हम इसको चलाएंगे। अब हम इसमें बूंदी डाल देंगे। बूंदी हम बिना नमक वाली प्लेन बूंदी जो मार्केट में मिलती है हम वो डाल रहे हैं। हम इसको चलाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, बूंदी फूल गई है। थोड़ा सा दूध भी गाढ़ा सा हो गया है। और हम इसको थोड़ा और गाढ़ा करने के लिए इसमें कस्टर्ड पाउडर मिलाएंगे। कस्टर्ड पाउडर मिलाने से इसमें थोड़ा सा एक फ्लेवर भी आ जाएगा। जो वनीला कस्टर्ड पाउडर मैंने लिया है, इसको मैंने एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर में दो चम्मच पानी मिलाया है। हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। हम इसको उसी दूध में डाल देंगे।
ये हमने डाल दिया है इसको। अब देखिए इसकी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, पहले से काफ़ी थिक हो गया है और इसमें एक वनीला फ्लेवर भी आ गया है और जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। हम इसमें 10 से 12 मखाने जो मैंने काट कर रखे हुए हैं वो डाल देंगे। साथ ही इसमें 4 से 5 बादाम जो मैंने काट कर रखे वो डाल देंगे। हम इसमें थोड़ा सा काजू डाल देंगे। 4 से 5 काजू मैंने लिए थे, उसको टुकड़े कर लिया था, वो डाल देंगे। अब हम इसमें तरबूज के बीज डाल देंगे। अगर आप ना डालना चाहें या ड्राई फ्रूट्स आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, और भी ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हैं। और अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। मैंने 2 से 3 इलायची पाउडर लिए, इलायची को पाउडर कर लिया है। हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखिए हमारी बूंदी की खीर बनकर तैयार है। अब हम इसमें बाउल में डाल के और एक इसको गार्निश कर लेंगे। मैं टूटी फ्रूटी से गार्निश कर रही हूँ। आप अपने इसको ड्राई फ्रूट से, पिस्ते से और किसी चीज़ से ड्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, हमारी खीर बनकर तैयार है। ये झटपट बनने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट खीर है।